का यही मैकिनोन मैकेंजी विरुद्ध आन्डरी डिकोस्टा केस मैकिनोन मैकेंजी विरुद्ध आन्डरी डिकोस्टा जी केस आहे या मदे अरज़दार एंड़े ही कमपणी मदे confidential stenographer होती पुरूष स्टेनोगराफार पेक्षा कमी वेतन दिन्याताले या कारनास्तावतीने कमपनी विरुद्ध दावा दाकल केला उच्छ नियालयाने एंडरी चे बाजुने निरने दिल्याने कमपनी ने उच्छ नियालयाचा निरनिया विरुद्ध सरोच नियालयामदे अपिल केले सरोच नेलया ने उच्छ नेलया चा निर्णे ग्राईय मांताना पुडिल कारने दिली कि कमपनी चे समर्तन असे होते कि confidential स्टेनोग्राफर चे काम इतर स्टेनोग्राफर चा कामा पिक्षा वेगड़े असते परन्तो सरोच नेलया ने असा सांगितले की काम गुप्त पद्धतीने के ले जाते काम कमी असले तरी ही सचोटी प्रामानिक पना कमपनी ची निष्टा या बाबत अर्जदार इतर पुरुष स्टेनोग्राफर पिक्षा कोटे ही कमी पड़त ना ही सरोच नेलया ने उपरोख्त मुद्धा कमपनी सिद्ध करू शकले ना ही तर समान असले तरी ही वेतना मदे मातर समानता रानार ना ही सकाड़ी आठ्ट साइंकाड़ी आठ्ट या दरमयन काम करनारी जी नर्सा है तिचा पगार अनि रात्री आठ्ट सकाड़ी आठ्ट या दरमयन काम करनारी जी नर्सा है तिचा पगार या मदे वेतन शरनी मदे फरकसनार ही निच्छिता है या मदे दुमत नाही परंतु एकादया कमपनी ने करार करता ना जर्तो चुकीचा पर्दति में कामगारान करूंग घितलेला असेल तर तसे चालनार नहीं असे यारिकानी सलोचनेलेन सांगितला कि कुनता ही करार हा न्यायाचा कक्षाता जाला पाहीजे प्रत्यक करार हा काईदी शिरत जाला पाहीजे